चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Tech News and what a week it has been! क्या हफता रहा है दोस्तों! कल दो अन्बॉक्सिंग किये, आज दो अन्बॉक्सिंग किये, कल भी आने वाले हैं अन्बॉक्सिंग लिटरिली दोस्तों इतने सारे अन्बॉक्सिंग आ रहे हैं जो पिछले 2-3 महिने बन था न सब कुछ वो अब सब बाहर निकल रहा है अगले 2-3 हफते तो ऐसे ही होने वाले, you are going to watch a lot of unboxings लेकिन दोस्तों, unboxing की बात छोड़िये, आज की Tech News के बारे में बात करते हैं क्या जबरदस Tech News लेके आएं दोस्तों, I am telling you, you are going to enjoy today's Tech News लेकिन दोस्तों, Tech News के बारे में बात करने से पहले, अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो सब्सक्राइब करना मत भूलिये, बेल आइकन में जाएगे, all कीज़े ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अप्लोड करते हैं, दो मेंसे एक अन्बॉक्सिंग बोलता हूँ जो मैंने की हुई है and I am super excited, इस फोन के बारे में बात किया हुआ है Motorola One Fusion Plus, इसका अन्बॉक्सिंग फॉर्शन इप्रेशन किया हुआ है, नहीं देखा है make sure you watch it, लेकिन पूरी टेक न्यूज देखिए उसके बार में और कल के पोल के बारे में बात करते हैं दोस्तों, पोल में हमने पूछा था कि भाई, क्या आप प्रिफर करोगे रिमुवेबल बैटरी, मुझे लगा था, एक्चुली जादा लोग कहेंगे हाँ भाई हमें रिमुवेबल बैटरी चाहिए लेकिन नहीं कुछ 74, 75, 76% लोगों ने कहा कि नहीं हमें नहीं चाहिए packed, sealed बैटरी हमें चाहिए, that is very interesting I am on the other side और दोस्तों आज Indian intelligence agencies ने कहा है कि 52 उन्होंने ना list निकाली है 52 Chinese apps की जो उन्होंने कहा है कि हमारे phones के उपर नहीं होनी चाहिए और इन 52 apps में से TikTok है, Mi Store है, Club Factory है, Shien है, Mi Browser है इसे इतने सारे shared भी है दोस्तों यह सब जो apps है, Chinese apps है और क्यों कहा है क्योंकि उनका मानना है कि आपका जो data है वो शायद चुरा सकते हैं यह apps इंटरेसिंगली PUBG नहीं है क्योंकि वो भी Chinese apps है लेकिन PUBG का नाम नहीं है इसके अंदर इसका मतलब कुछ selected apps है और मुझे भी लगता है दोस्तों आप लोगों ने यह जो list दिख रही है अगर उसमें से कोई भी app हो आपके पास तो उसे uninstall कर दीज़े वैसे दोस्तों और एक चीज़ यह जो कल जो हुआ ना बॉर्डर पर उसकी वज़े से हुआ है डियोटी ने आप कहा है इंट गवर्मेंट ने डियोटी को कहा है कि भाई यह जो हुआ वी जीटी चाइनीज इक्विपमेंट्स जो प्रोवाइड करते हैं हमारे टेलिकॉम नेट्वर्क्स के लिए उनको आप बैन कर दो बैन तो नहीं कहा है दोस्तों लेकिन उनके इक्विपमेंट्स मत इस्तेमाल कीज़े जैसे चाइना ने हुआवी के खिलाफ किया हुआ है वैसे ही इंडिया भी लेकिन एक चीज करना बिल्कुल मत भूलिएगा कमेंट कीजे एक घंटे के अंदर मेरी तरफ से आपको रिप्लाइज एंड लाइक्स जरूर मिलेंगे हार्ज भी दोस्तों ये न्यूस देते हुए मुझे अब ऐसे लग रहा है कि यह हर रोज का ही होने वाला है क्या जियो को ग्यारावी इंवेस्टमेंट मिल गई है इलेवन्थ इंवेस्टमेंट येस और इस टाइम भी कुछ साड़े ग्यारा हजार करोड साओधी अरे भी है कि पी आफ या पी एफ नाम की कंपनी है उन्होंने अब जियो प्लाट्फॉम में डाल दी है पैसे कुछ साड़े ग् 11,600 करोड रुपए और पूछिये मत तोटल जो हो गया है वो शायद अब 1,15,000 करोड के ऊपर टोटल इंवेस्टमेंट हो गया है एक लाख पंदरा हजार करोड दोस्तो इस इन जोक वैसे और एक चीज इसी के बारे में आई है CCI जो है Competition Commission of India उन्होंने एक एंटी ट्रस्ट एंक्वाइरी बिठा दी है Facebook और Jio के जो डील है उसके अंदर 5.7 बिलियन की ये डील है मतलब कुछ 35-40,000 करोड की ये डील है की देख रहे हैं रिव्यू कर रहे हैं अगर कुछ प्रॉब्लेम निकला तो शायद वो डील वापीस आ जाए वैसे दोस्तों क्विकली गेमर्स के लिए बोल दू PlayStation 5 जो है एक जगह पे लिस्ट हो गया है यूरोप के एक e-commerce वेबसाइट के उपर और उदर जो प्राइस दिख रही है बेस वेरेंट के लिए वो कुछ 399 यूरो है इसका मतलब कुछ 35,000 रुपए वगेरे अगर उस प् वीडियो जो आज हमने अप्लोड किया उसके बाले में बात करते हैं आज TCL ने दोस्तों बहुत सारे टीवी लांज कर दिए क्यू लेड के जिया और वो चालू होते हैं 45,000 से और जाते हैं कुछ 2,500,000 रुपए तक येस लेकिन हमारे पास जो टीवी है मतला बहुत सारे ट 25,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 फोन तरीका भी हो गया, 6000 mAh की बैटरी, 865 प्रोसेसर अगेरे, लेकिन अगर वो वीडियो देखोगे तो हेफ्टी लग रहा है दोस्तों, हाथ में इतना बड़ा फोन लग रहा है, सोचे हमत, लेकिन बात अच्छी है, अभी भी उन्होंने 3.5 mm jack जो है, वो रीटेन किया सो, it's looking good, it's coming, coming very soon, मेरे हिसाब से, by mid-July लाँच हो जाना चाहिए, सब कुछ हम आपको जरूर बताएंगे, जल्दी ही, जैसे ही लाँच हो, लेकिन उससे भी बड़ी ख़बर है दोस्तों, Geekbench पे, Asus Zenfone 7 ये लिस्ट हो गया है, इंटरेसिंग चीज़े, Android 10 पे होने वाल है, so that is very, very interesting. आप इंसल्ल कर पाओगे, लेकिन बहुत ही जल्दी AODs, अलग टाइप के आ रहे हैं, OnePlus के पोड़े, पैसे दोस्तों एक न्यूस देना भूल गया, आपको ट्वीटर पे वोईस ट्वीट्स आ रहे हैं, वोईस ट्वीट्स, जी अगर आप ट्वीटर पे हो, तो 140 सेकंड्स का वोईस ट्वीट आप पोस्त कर पाओगे, पहले 140 कारेक्टर था, अब 140 सेकंड्स का वोईस ट्वीट आ रहा है, I'm interested, लेकिन दोस्तों, यह सिर्फ आयोस पे ही रिलीज हुआ है, होने वाला है पहले, उसके बाद में Android पे आने वाला है, अगर आप ट्वीटर पे हो, अग ट्वीटर पे, जाहिए, 8AP मेरा परसनल है, ट्रैकिंटेक हमारे कमपनी का है, अगर फॉलो नहीं किया हमें, हमें ट्वीटर पे, तो फॉलो ज़रूर दीज़े, दोस्तों, एक चीज से मैं बोर हो गया हूँ, लिटरली बोर हो गया हूँ, जिया, रियल्मी का जो पीछे का camera setup है, similar है, पिछले एक साल से, या आठ महीनों से, जो भी phones launch कर रहे हैं, सभी में बहुत similar है, vertical line, तीन camera, चार camera, जो भी होते हैं, तो थोड़ा बोर हो गया हूँ, जैसे मैंने कहा, लेकिन worry not, कल के जो ask madav episode था, उसमें उन्होंने कहा कि अगले महीने में, जो एक phone आ रहा है, या फिर हम release करने वाले हैं, नया हमारा camera कैसा होगा, जो camera का setup है, तो अलग होने वाला है, I just hope कि जो बीच में design आया था, vertical shape का, वैसे अगर कुछ होगा, flush एकदम पीछे, back के साथ, तो बहुत मजा आएगा, but I am waiting for it, realme needs a new camera setup, that's for sure, I am not sure दोस्तों क्या चल रहा है, ये मैंने पिछले भी पीछे भी बताया हुआ था, Xiaomi उनके जो phones के prices हैं, वो बढ़ाते ही जा रहा है, और एक ही टाइम पे नहीं बढ़ा रहा है, कि यहां यह देखिए, 1000 रुपए से बढ़ा दिया, 500 रुपए बढ़ाएगा, फिर 300 रुपए, फिर 500 रुपए, ऐसे कर रहा है, Redmi Note 9 Pro Max दोस्तों, 500 रुपए से और प्राइस बढ़ाई है, जी हां, मतलब जब लॉपए से टोटल प्राइस बढ़ाई है, अगर लॉपए से साथ कंपेर करते हो, तो साड़े 18,000 को अभी आपको 6GB, 64GB विरेंट मिलेगा, उतना ही नहीं, Redmi 8A Dual, इसकी भी प्राइस 300 रुपए से अगर आपको बढ़ाना है, एक ही बर बढ़ाई है, ऐसे 3-3, 4-4, 5-5 किष्टों में मत बढ़ाई है, EMI's में, not good, don't do that, और दोस्तों, आज इंडिया में लांच कर दिया है, शाओमी ने उनका Mi Selfie Stick Tripod, जी हां, Xiaomi Selfie Stick Tripod, 1,099 मतलब 1100 रुपए का है, और अच्छा है, Bluetooth है, इसका मतलब आपने फोन रखा हुआ है, सेल्फी निकालना है, Bluetooth से बटन दबाई है, और फोटो निकल जाएगा, अच्छा है, बहुत पहले से चाइना में आया हुआ है, अभी अभी इंडिया में, और दोस्तों, मेरा जो तीर है, वो निशाने पे लग गया है, और दोस्तो इंडियन स्टैंडर्स पे लिस्ट हो गया, इसका मतलब, लाँच इस नोट वेरी फार, और सी मनमोहन जी ने कहा है, कि 20-25 दिन में आने वाला है, इसका मतलब, नेक्स्ट फोन, फ्रॉम पोको, इस गोई टो पोको M2 प्रो, और फिलिपकाट का बड़ा सेल, बिग सेविंग सेल 23rd जून से लेके 27 जून तक चालू हो रहा है, और बहुत सारे जवरदस्त ओफर्स हैं स्मार्ट फोन के ऊपर, वीवो के फोन लीजे, आइफोन लीजे, पिक्सेल फोन लीजे, और बहुत सारे दूसरे भी फोन से, बहुत अच्छे अच्छे डील्स मिल रहा है, जैसे ह जालू हो जाएगा ये सेल, हम आपको लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, लेकिन आज भी जरूर जाके देखिएगा, बहुत सारे डील्स और उफर्स हम देते ही रहे हैं, चलिए दोस्तों होती है, टेक न्यूज आज खतम इधर ही, और सेल के बारे में भी चर् कॉंग्राचुलेशन्स अभी जी भेज जी आपका पेडियम का मोबाइल नंबर, हम भेज रहेंगे आपको आपका पेडियम गिफ्ट वाउचर, नाव टाइम फॉर्ट इम्ट सेग्मेंट आपका नाम लेने का, हमारे सूपर स्रार्स का नाम लेने का, कल के हमारे तीन प्रिशेख ठककर और उत्तम जैन, congratulation जोब्ली लवली, लवली कमेंट्स दोस्तों ऐसे ही रोज कमेंट्स लिखते रहएं, ऐसे ही रोज मैं आपके कमेंट्स पड़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा, आपको हाट्स और रिप्लिइस देता रहूंगा, च stay safe